दिल्ली और गुजरात में जिस तरह का चुनावी माहौल बना हुआ है M.C.D. के चुनाव में और गुजरात विद्रेंसवा के चुनाव में उससे भारतिय जंता पार्टी इतनी बुरी तरह से बौखला गई है कि वो अपनी साजिशों से उपर उठकर अपनी सडेंतरों से उपर उठकर हत्या के मनसूबे बनाने लगी है इन्होंने इस चुनाव से पहले अरविंद केजरिवाल जी को बदनाम करने की खुब कोशिश की तरह तरह के बयान दे कर गाली ग्लाज करके खुब उनको moral down करने से लेके उनको नीचे लाने की बहुत कोशिश की नोnे लेकिन ये किसी भी कोशिश में काम्याब नहीं हुए तो कल मनोश तिवारी जी ने एक तरह ऐसे धंकी दी है केजरिवाल जी को और मनोश तिवारी जी की उस धंकी से इसाफ हो जा राया कि भारती जिनता पार्टी अर्विंद केजरिवाल जी की हत्या करने की साजिश कर रही है जिस तरह से कल मनोश्तिवारी जी ने जिस भाशा में बात की है वो पूरी तरह से खुली धमकी है कि सड्यंत्रों में अर्विंद केजरिवाल जी को फसाने में नाकामयाब भाजपा तरह मैं का सदन्द रचा गया है वह मनोस्तिवारी जी की भाशा से साफ हो जा रहा है मनोस्तिवारी जी खेहने के लिए कि कोई हमला कर सकता है लेकिन उंको कैसे पता है उनको कैसे अंदाज आस बात का इसकी पूरी जाच होनी चाहिए आज हम इस मामले की शिकायत इलेक्शन कमिशन में भी करेंगे और एफ आयर भी कराएंगे और मांग करते हैं कि अरविंद केजरिवाल जी को हत्या की धमकी देने के आरुप में मनोश तिवारी जी को गरफतार किया जाए और उनसे पूरी परताल की जाए कि उनको इस शेडंतर के बारे में क्या क्या पता है कौन-कौन लोग इस शेडंतर में शामिल हैं उनके फॉन से लेके उनके मुमेंट उनके आसपास के कितने लोग इसमें शामिल है इसकी पूरी जाच की जाए क्योंकि यह मामला सीरियस है बारतिय जंता परटी का एक नेता अरविंद केजरिवाल जी की हत्या की धमकी दे रह दिखाता है इसकी राजनीती में चोरी चकारी की गुंजाइश नहीं है धोका देने की गुंजाइश नहीं है अरविंद केजरिवाल जी की राजनीती जंता के भरोसे की राजनीती है इसलिए भारतिय जंता पार्टी अब अपने निम्रतम इस्तर पर उतर के उनकी हत्या कर पाए रहे ही और हम इसको लेकर पुलिस वर चुनावाएउग दोनों के पास जायेंगे यह सारी भरते जंता पर्प्रिके हैड़कॉटर में parade महीं लिखिजाती है यह Still ऐति है तब हिसा होता है वरना श्कूल में तथा-कतित कोई घोटा ला वावा की कोई विजलेंस रिपोर्ट है वह अभी अखबार में पढ़ रहा था कि वो चीफ सेक्रेटरी के पास लिए और वो मीडिया के पास है वो मिनिस्टर को नहीं बताई गई वह सीवियों को नहीं दी गई जो देश के विजलेंस डिपार्टमेंट है उनको नहीं दी गई वह मे कि दाविदार थे और उस वज़े से क्योंकि टिकट नहीं मिला इस वज़े से बहुत दुखद है संदीप जी मेरे भी करीबी थे और ट्रेड विंग में काफी एहम भूविका निपाते थे लेकिन इस तरह से टिकेट से नहीं जोड़ सकते इसको यह गलत कर रहा है झाल